Hello friends, mind booster channel में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। 3000 सब्सक्रिप्शन होने पर आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इतने रिकॉर्ड टाइम में 3000 सब्सक्रिप्शन हुए और आप लोग का प्रेम, स्नेह, आशीष, प्यार मिलता रहा और इसी तरीके से आपका प्यार मिलता रहे। आप हमारी वीडियो को शेयर करते रहें और हमारे सब्सक्रिप्शन बढ़ते रहें। हम बहुत सारे बच्चों के संग जुड़ें, ऐसी एक अभिलाषा हमारे दिल में है कि हम अपने वीडियो के माध्यम से बहुत सारे बच्चों की जीवन की दिशा को बदल दें और वो बच्चे अच्छा पढ़ने लगे। आज जो वीडियो है वह है परीक्षा के दौरान हम क्या खाएं, कितना खाएं, कैसे खाएं, जिससे कि हमारे मानसिक स्तर जो है हमारा बहुत अच्छा रहे, हमारा ब्रेन कैपेसिटी अच्छा होकर के चुस्त रहे, दुरुस्त रहे और हम एक्टिव होकर के खूब पढ़ाई करें और आगे बढ़ें। सबसे पहली दिनचर्या के अंतर्गत 6-7 घंटे की स्लीप बहुत जरूरी है। दूसरी बात क्या है, सुबह उठ करके फ्रेश होइए। फ्रेश होने के बाद आप व्यायाम करिए। व्यायाम में क्या है, आपको सबसे पहले अनुलोम विलोम, फिर उसके बाद भ्रामरी प्राणायाम और उसके बाद ओम ध्वनि का जाप करना है 9 बार। इतना करने के बाद आप थोड़ा सा वार्म अप हो लीजिए, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन आपका अच्छा हो जाए, क्योंकि सारा चीज एकाग्रता का है। हमारा दिमाग यदि एकाग्र रहेगा तो निश्चित है कि हमारा शरीर स्वस्थ रहेगा। स्वस्थ शरीर होगा तो ब्रेन स्वस्थ होगा और ब्रेन स्वस्थ होगा तो मां सरस्वती का वास होगा और हम अपने जो गोल रखे हैं उसको हम अचीव करेंगे। तो यहां तक तो हो गई ध्यान की बात। और अब खान पान की बात। नाश्ता जो होगा हमारा वो बहुत ही अच्छा लाइट होगा और साथ में सुपाच्य नाश्ता होगा। सुपाच्य नाश्ते में क्या होगा, सबसे बेटर होगा कि दूध दलिया हो, नमकीन दलिया हो, उत्पम हो, या फिर साथ में आपका बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो खान पे पोहा हो सकता है या सूजी का हलवा हो सकता है, या किस तरीके से हम उसको ड्राई फ्रूट्स डाल करके और अच्छी चीजें बना सकते हैं। माताएं अच्छा अच्छा नाश्ता बना के देंगी, वो नाश्ता पर्याप्त मात्रा में लेना है। ध्यान रहे कि हमारे नाश्ते में प्रोटीन का परसेंटेज थोड़ा सा हाई हो और कार्बोहाइड्रेट का परसेंटेज थोड़ा सा कम हो, जिससे क्या है हमारे दिन भर की एनर्जी जो लेवल है वो मेंटेन रहे, क्योंकि हमें दिन भर ऊर्जावान रहना है, क्योंकि हमें पढ़ना है। ध्यान रहे कि जो हम मानसिक कार्य करते हैं, पढ़ते हैं, मतलब मानसिक कार्य करते हैं, उसमें हमारे ब्रेन से क्या है एनर्जी जो है वो चलती है और हमारी एनर्जी जो है खर्च होती है। इसलिए हमारा ग्लूकोज लेवल, हमारा जो प्रोटीन लेवल है वो बहुत अच्छा होना चाहिए।
इस वीडियो से बनाने से पहले मैंने बहुत सारे इंडिया के टॉप डाइटिशियन से बात किया। उन्होंने बताया कि जो एग्जामिनेशन का जो समय होता है उसके अंतर्गत हमें बहुत ज्यादा भरपेट खाना खाना नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, हर खाने के बीच में जो गैप होता है वो बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, बीच बीच में कुछ न कुछ खाते रहना चाहिए। अब वो कुछ न कुछ खाने में जैसे क्या है, मान लीजिए हमने नाश्ता कर लिया, भरपेट नाश्ता किया, हम पढ़ने बैठ गए, एक घंटा डेढ़ घंटा पढ़े, उसके बाद क्या हुआ, हमने एक चाय ले ली, या फिर हमने क्या सिकंजी ले ली, या फिर हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिया, कुछ सलाद खा लिया, गाजर खा लिया, ग्रीन वेजिटेबल्स ले लिए, कुछ इस तरीके की चीजें, बिस्किट ले लिया, हल्का सा कम ही रहे लेकिन ड्राई फ्रूट्स यदि रहता है तो बहुत अच्छा होता है। और सबसे बड़ी चीज क्या है, किशमिश यदि है तो बहुत ही अच्छा है, साथ में दो बादाम हो तो और भी अच्छा है। तो यह चीजें हम थोड़ी थोड़े समय पर, एक घंटे पर, डेढ़ घंटे पर कुछ न कुछ लेते रहें तो बहुत ही अच्छी चीज रहती है। हमारे ब्रेन जो है वो तरोताजा बना रहता है, चुस्त बना रहता है, नींद नहीं आता, आलस नहीं होता और हम मैक्सिमम अपना गेन करते हैं, पढ़ते हैं, याद करते हैं और हमारी स्मरण शक्ति जो है अच्छी बनती चली जाती है। ठीक उसके बाद एक डेढ़ बजे जो है खाना खाना है। खाने में हमारे ग्रीन वेजिटेबल्स सबसे प्रमुख चीज है। जो ग्रीन वेजिटेबल्स रहेगा तो हमारा जो है पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है बहुत अच्छा काम करता है। रोटी भी लेंगे, चावल भी लेंगे, सलाद भी होगा, थोड़ी चटनी भी होगी, मिनरल्स भी होना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारे ब्रेन के लिए, हमारे सेल्स के लिए सारी चीजें बहुत आवश्यक है। तो ग्रीन वेजिटेबल में पत्तेदार जो सब्जियां हो सकती हैं, पालक हो सकता है, मेथी हो सकता है, बथुआ हो सकता है, साथ में लौकी हो सकती है, भिंडी हो सकता है, गोभी हो सकती है, मटर हो सकता है, इन सब चीजों का जो है भरपूर प्रयोग करेंगे और कम मात्रा में लंच करेंगे। जैसे मान लीजिए हमारी भूख चार रोटी की है तो हम तीन रोटी ही खाएंगे, क्योंकि जो डाइटिशियन कहते हैं और हमारा शरीर जो कहता है मेटाबॉलिक तरीके से कि हमारे शरीर में यदि हमने ज्यादा खाना खा लिया तो रक्त का बहुत सारा हिस्सा हमारे पेट में जो है पचाने में चला जाता है, तो हमारा ब्रेन जो है वो क्या ड्राउजनेस फील करता है और हमें नींद आती है। यह अच्छी बात नहीं है। फिर उसके बाद खाना खाने के बाद थोड़ा सा हल्का सा विश्राम हो जाए। विश्राम होने के बाद हम स्नैक्स लें। स्नैक्स में हम सिकंजी ले सकते हैं, चाय ले सकते हैं। चाय की जगह यदि ग्रीन टी हो तो बहुत अच्छा रहेगा। और साथ में यह देखा जाता है कि जो भी चीजें हैं वह थोड़ी मात्रा में ली जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। एक बात ध्यान रखेंगे, एग्जामिनेशन टाइम के दौरान फास्ट फूड एकदम प्रोहिबिटेड है। हर डाइटिशियन, हर न्यूट्रिशन वाला व्यक्ति यह बोलता है और मैं भी बोल रहा हूं इस चीज को कि एग्जामिनेशन टाइम में हमें फास्ट फूड बिल्कुल नहीं लेना है। No Maggi noodles, no burger, no pizza, no chowmein, कुछ भी नहीं। हमें शुद्ध सात्विक खाना, घर का खाना है। प्रोटीन का मात्रा ज्यादा रखनी है। हमें गुड़ चना जो है बहुत अच्छे से प्रयोग करना है, चाहे वो मॉर्निंग के समय भी हो, चाहे वो इवनिंग में सूखे चने और गुड़ ले लिया, उससे क्या हमारी बॉडी के अंदर एनर्जी बिल्टअप रहती है और हमें प्रोटीन की मात्रा पूर्ण होती है, ग्लूकोज मिलता है। क्योंकि यह पता होना चाहिए अच्छी तरीके से कि जो हमारा ब्रेन है उसकी जो एनर्जी लेवल है वो मेंटेन होती है ग्लूकोज के द्वारा, और ग्लूकोज हमें थोड़े थोड़े समय पर, एक घंटे पर, डेढ़ घंटे पर भी लेते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसमें एक चीज देखी गई है कि अलसी के बीज भी यदि लेते हैं तो बहुत अच्छा है। इसके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि हम अपने डाइट के दौरान माता पिता से एक बार डिस्कस कर लें, मम्मी पापा को बता दें कि हमें ये ये चीजें लेनी है, मम्मी पापा बेस्ट कर करके आपको देंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी होगी। शाम का जो दूध होगा वो ठीक पाँच से छह के बीच में जो है लेंगे तो उसका बहुत लाभ मिलेगा। और रात के खाने में ग्रीन वेजिटेबल्स ज्यादा हो, रोटी कम हो, और साथ में क्या है कि सब्जी ज्यादा लें, रोटी कम लें, तो हमारी नींद का जो परसेंटेज है वो कम हो जाएगा और हम अच्छा गेन करेंगे। सारा चीज जो अलर्ट होने का है, दिमाग अलर्ट रहे और हम बहुत अच्छा कर सकें, यह चीजें ध्यान रखनी है। तो हम प्रोटीन के रूप में जो है चीज ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं, पनीर ले सकते हैं, और भी जो चीजें हैं वो अंडा है, फिश है, ये नहीं कोई मांसाहार लेता है तो वो प्लांट प्रोटीन लेगा, नहीं तो एनिमल प्रोटीन लेंगे, बहुत अच्छा रहेगा। परीक्षा के दौरान हमें प्रोटीन पर ज्यादा फोकस करना है, कार्बोहाइड्रेट पे करना है, ग्लूकोज पे करना है, और हम अपने दिमाग को चुस्त दुरुस्त रखते हुए हमें अपनी पढ़ाई को खूब अच्छा करना है। ये ध्यान रहे, सारा खेल एकाग्रता का है। यदि हमारा दिमाग एकाग्र रहेगा, हमारा दिमाग चुस्त दुरुस्त रहेगा, शार्प रहेगा, तो हम बहुत अच्छा गेन करेंगे और अपने एग्जामिनेशन को बहुत अच्छा क्रैक करेंगे। यह ध्यान बना रहे। यह वीडियो आपको कैसी लगी जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा, और अपने स्कूल का नाम, अपना नाम और साथ में आपका क्या परसेंटेज आपने लक्ष्य बनाया है, गोल क्या है, यह जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर नोट करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय देश।
To change your.